गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम लोगों ने हिंदी रीडर में चैप्टर नंबर टेन और चैप्टर नंबर इलेवन कंप्लीट कर लिया था लाइव क्लास के टाइम पे। तो इसकी रीडिंग तो हमने कर ली थी। अब इस वीडियो में हम लोग इसके शब्दार्थ और इसका जो एक्सरसाइज पार्ट है वो हम लोग करेंगे, ठीक है? तो देखो टेंथ चैप्टर हमारा था नारी शक्ति की प्रतीक भगिनी निवेदिता। तो पहले इसके शब्दार्थ डिस्कस करते हैं हम। शब्दार्थ में फ़र्स्ट है विदेशी। विदेशी मतलब क्या होता है? जो दूसरे देश का होता है। अनूठा मतलब अनोखा। आवाहन यानी पुकार। शिक्षित यानी जो पढ़ा लिखा हो। भूमिका यानी कि योगदान। देहांत मतलब निधन। सूत्रधार मतलब क्या होता है? नायक, ठीक है? प्रमुख जो नेतृत्व करता होता है, यानी जो जो सब लोगों को बताता है कि तुम्हें ये करना है, तुम्हें ये करना है ना, उसको हम कहते हैं सूत्रधार। चर्च, यहाँ जहाँ पर जो क्रिश्चियंस होते हैं, जो ईसाई होते हैं, वो पूजा करते हैं, उसको कहते हैं हम चर्च। शिक्षण मतलब पढ़ाना, पद्धति मतलब तरीका, गतिविधि यानी क्रियाकलाप, अधिकांश यानी बहुत, अध्ययन यानी पढ़ाई, खोजना यानी ढूंढना। नेक्स्ट है, देखिए, फिर हमारे यहाँ पे दिया हुआ है संन्यासी यानी कि लोक क्या, लोक का कल्याण करने वाला साधु, ऐसा साधु जो कि लोगों का कल्याण करता हो। ख्याति यानी प्रसिद्ध, अर्जित यानी प्राप्त करना, भेंट यानी कि किसी से मुलाकात करना, मिलना, प्रवचन यानी उपदेश, तर्क वितर्क यानी वाद विवाद, उपरांत मीन्स बाद में, और आग्रह मतलब निवेदन करना। फिर यहाँ देखिए जन जन यानी प्रत्येक मनुष्य, चित्रकारी यानी चित्र बनाने की कला, महामारी यानी बड़े क्षेत्र में फैलने वाली मारक छूत की बीमारी, ठीक है, किसी भी तरह की बीमारी जो हो जाती है, जो बहुत लोगों को होती है, जैसे अभी कोरोना हुआ, उसको हम महामारी कहते हैं। मदद यानी सहायता, संग्रह यानी इकट्ठा, बर्बरता यानी दुष्टतापूर्ण यानी क्रूरता से, बेरहमी से, समर्थन मतलब पक्ष लेना, विश्व पटल यानी दुनिया के सामने, संपादकीय मतलब संपादक द्वारा लिखा गया, ठीक है। अब हम ये देखो यहाँ पर भी इसके वर्ड मीनिंग है, स्वाभिमान मतलब स्वयं पर अभिमान करना, ममत्व यानी ममता का भाव, भगिनी हम ये किसे कहते हैं, बहन को कहते हैं, निष्ठावान यानी जो पूरी तरह से समर्पित हो, अल्पायु यानी जिसकी आयु कम हो, छोटी हो, उद्धृत यानी लिखी हुई, पावन यानी पवित्र, स्मरण यानी याद रखना, अस्तो यानी जो असत्य है, तमसो यानी अंधकार, ज्योतिर्गम्य यानी प्रकाश की ओर गमन करना यानी प्रकाश की ओर जाना, मृत्युर्मय यानी मृत्यु से, और गयम यानी गमन करें यानी जाना।
तो ये तो हुआ शब्दार्थ, और मैंने आप लोगों को हमेशा कहा है कि आप लोगों को शब्दार्थ कॉपी में करना भी है और लर्न भी करना है, ठीक है? तो ये हुआ। अब आप लोग क्या करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका है, मार्गरेट का पूरा नाम क्या था? तो मार्गरेट का पूरा नाम मार्गरेट एलिजाबेथ नोबेल था। सेकंड है, मार्गरेट को नया नाम निवेदिता किसने दिया? मार्गरेट को नया नाम निवेदिता स्वामी विवेकानंद ने दिया। थर्ड है, भगिनी निवेदिता किस देश से भारत आई थी? तो वो आयरलैंड से भारत आई थी। तो आपको ये करना है। फिर है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो यहाँ पर है भगिनी निवेदिता का जन्म डैश में हुआ। तो कहाँ हुआ था उनका जन्म? आयरलैंड में हुआ था, वो आयरलैंड की थी। परंतु उन्होंने भारत भूमि में अपनी डैश के दर्शन किए। तो किसके? मातृभूमि के दर्शन किए। फिर नेक्स्ट है, बचपन में ही इनके माता पिता का डैश हो गया। तो क्या हो गया? देहांत हो गया था, यानी वो उनकी डेथ हो गई थी, निधन हो गया था। थर्ड है, मार्गरेट को डैश का कार्य अच्छा लगता था। तो क्या कार्य अच्छा लगता था उनको? पढ़ाने का कार्य, है ना, शिक्षण का कार्य अच्छा लगता था। फिर सही उत्तर का क्रमाक्षर छांट कर लिखें। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, सत्रह वर्ष की उम्र में भगिनी निवेदिता ने क्या कार्य आरंभ किया था? तो क्या चीज़ उन उन्होंने आरंभ की थी? उन्होंने पढ़ाने का काम शुरू कर दिया था सत्रह वर्ष की उम्र से ही। फिर है, स्वामी विवेकानंद ने ख्याति अर्जित की, मतलब उन्होंने वो फेमस कैसे हुए? तो शिकागो के विश्व धर्म सम्मेलन में जब वो गए थे तब वो फेमस हुए। भगिनी निवेदिता के माता पिता का नाम क्या था? तो उनके माता पिता का जो नाम था सैमुअल रिचमंड नोबेल था और माता का नाम मैरी इसाबेला था। भगिनी निवेदिता ने भारत देश के लिए कौन कौन से कार्य किए? तो उन्होंने स्कूल आरंभ किया, कलकत्ता में महामारी के समय रोगियों की सेवा की थी, अंग्रेजों की नीतियों का विरोध किया था और कर्मयोगी पत्र का संपादन किया था, क्योंकि वो अच्छी राइटर थी। फिफ्थ है, भगिनी निवेदिता को भारतीय महिलाओं की कौन कौन सी विशेषताओं में सर्वाधिक प्रभावित किया? उनको भारत की महिलाओं में क्या क्या बहुत पसंद था? तो उन्हें जैसे कि हमारी जो यहाँ पे औरतें होती है उनमें लज्जा होती है, विनम्रता होती है, उनका स्वाभिमान होता है, सेवा भाव होता है, निष्ठा होता है, ममत्व होता है। तो ये चीज़ें उनको भगिनी निवेदिता को भारत की महिलाओं में बहुत अच्छा लगा। जीवन की किस घटना से भगिनी निवेदिता के जीवन को बदल दिया? लंदन में स्वामी विवेकानंद से भेंट से भेंट ने भगिनी निवेदिता के जीवन को बदल दिया। सेवेंथ है, भगिनी निवेदिता की वेद की कौन सी ऋचाओं का स्मरण करती थी? तो वो ये थी अस्तोमा सद्गम्य तमसोमा ज्योतिर्गम्य मृत्युमा अमृत अमृतम गम्य। इस वैदिक रचना ऋचाओं का भगिनी निवेदिता स्मरण करती थी, है ना। तो ये हो गया, ये क्वेश्चन आंसर आप पूरा अपने नोटबुक में कंप्लीट करेंगे। फिर बात आती है नीति के दोहे की। तो ये चैप्टर के जो वर्ड मीनिंग्स थे, जो शब्दार्थ थे, ये मैंने चैप्टर के टाइम पे आप लोग को पढ़ा दिया था। तो ये आप लोगों को जो शब्दार्थ है ये कॉपी में ज़रूर करने हैं, दोनों ही चैप्टर के, और लर्न भी करने हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। गोविंद से बड़ा किसको बताया गया है? तो गोविंद से बड़ा किससे बताया गया है? गुरु को बताया गया है। बड़े लोगों की तुलना किससे की गई है? बड़े लोगों की तुलना हीरे से की गई है।
कृष्ण ने किसके साथ मित्रता निभाई थी? तो कृष्ण ने सुदामा के साथ मित्रता निभाई थी, ठीक है? तो ये करने हैं आपको, सोचे और बताए, दोनों चैप्टर के करने हैं। फिर लिखें, बुरा जो देखन मैं चला का आशय है, जब मैं बुरे व्यक्ति को ढूँढने चला तो मुझे बुरे ही बुरे मिले, या कोई भी बुरा नहीं मिला, या कुछ बुरे और कुछ भले मिले, या सब भले ही मिले। तो इसका आंसर क्या होगा? कोई बुरा नहीं मिला। हमने दोहा में पढ़ा था ना कि बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिला कोई, यानी कि मुझे कोई भी बुरा नहीं मिला। सेकंड है, बड़े बड़ाई ना करे डैश दोहे में हीरा अपना महत्व इसलिए नहीं करता क्योंकि वो बोल नहीं सकता या उसे अपना मूल्य मालूम नहीं है। ना बताना बड़प्पन की निशानी है या लाख रुपए का मोल कम है, तो ना बताना बड़ेपन की निशानी है। कोई जो अपनी तारीफ खुद नहीं करते वही सबसे बड़े होते हैं, ठीक है। फिर ये दोहे लिखकर बताएँ, किस दोहे में प्रेम का महत्व बताया गया है? तो रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो छिटकाए, टूटे से ना फिर जुड़े, जुड़े जुगाड़ पड़ जाए। तो इसमें प्रेम के महत्व को बताया गया है कि प्यार क्यों इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फिर है गुरु पर न्यौछावर होने का भाव किस दोहे में है? तो हमने पढ़ा था गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। नेक्स्ट है सरोवर स्वयं पानी नहीं पीता है, अर्थ बताने वाला दोहा कौन, कौन सा था? तो हमने पढ़ा था तरुवर फल नहीं खात है, सरोवर पिए न पान, कह रहीम पर काज हित संपत्ति संचही सुजान। ये हमने पढ़ा था और इनके मीनिंग मैंने आप लोगों को ऑलरेडी लाइव क्लास में पढ़ा दिए। फिर है मुझसा बुरा न कोई क्यों कहा गया है? तो इसका आंसर है हम सदैव दूसरों में अवगुण देखते हैं, अवगुण यानी कि दूसरों में बुराई देखते हैं, गलतियाँ देखते हैं कि ताक में रहते हैं, लेकिन अगर हम स्वयं को समझने की कोशिश करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमसे बुरा कोई भी नहीं है। इसलिए स्वयं को समझाने के उद्देश्य से ये कथन कहा गया है। नेक्स्ट है गुरु को गोविंद से भी बड़ा क्यों बताया है? गोविंद को प्राप्त करने का मार्ग गुरु ही दिखाता है, इसलिए गुरु को गोविंद से बड़ा कहा गया है। यानी कहा गया है कि भगवान से भी ऊपर कौन है? आपके टीचर्स हैं, क्योंकि आपको सही रास्ता कौन दिखाता है? आपके टीचर्स दिखाते हैं। इसलिए कहा गया है कि गोविंद को प्राप्त करने का मार्ग गुरु दिखाता है, इसलिए गुरु को ही गोविंद से बड़ा बताया गया है। टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए का क्या आशय है? तो ये हमने पढ़ा था, प्रेम रूपी धागा अगर एक बार टूट जाता है तो वो वापस पहले की तरह कभी नहीं हो सकता। अगर हम उसे जोड़ने की कोशिश भी करते हैं तो गांठ जरूर पड़ जाती है। तो इस दोहे में यही बताना चाह रहे थे। फिर है बड़े बड़ाई ना करे, इस दोहे के अनुसार बड़ा आदमी अपनी प्रशंसा क्यों नहीं करता है खुद? बड़े आदमी में अहंकार नहीं होता है और स्वयं की प्रशंसा नहीं करना बड़प्पन की निशानी है। जो खुद की तारीफ नहीं करते हैं वो सबसे बड़े होते हैं, क्योंकि उनको उनमें अहंकार नहीं होता है, ठीक है। अतः बड़े आदमी उस हीरे की तरह होते हैं जो कभी भी ये नहीं बताते कि उसका मूल्य लाख रुपयों का है। अब जो हीरा होता है वो कितना मूल्यवान होता है ना, कितने पैसों का होता है, कितना मतलब कितना उसमें पैसा लगता है, लेकिन कभी हीरा ये कहता है कि ओहो मैं तो इतना पैसे वाला हूँ, मैं मेरी तो इतनी कीमत है, नहीं कहता ना कभी। क्यों? क्योंकि बड़ा आदमी खुद की तारीफ कभी खुद नहीं करता, ठीक है।
फिर यहाँ पे दोहे की पंक्ति दे रखी है तो आप, मैंने आपको कहा था आपको दोहे लर्न करने हैं, तो लर्न करके आप इन पंक्तियों को पूरा करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया पूरा आपका चैप्टर। ये दोनों चैप्टर मैंने आप लोगों को समझा दिया है लाइव क्लास में, फिर भी अगर इस चैप्टर, दोनों ही चैप्टर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, do complete your homework, take care.